नमस्कार दोस्तों मेरा नम हमेद शर्मा और आप देख रहा है Mad Mechanic चनल तो आज मैं बात करने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी कार की बैटरी और बाइक की बैटरी को चार्ज कर सकते हैं वो भी घर पे और कार और बाइक की बैटरी अगर आपके पास कोई भी डेट बैटरी प इंवर्टर होंगी जो घर में में इंवर्टर लगा होता है उसे यूज कर सकते हैं बैटरी चार्जिंग के लिए फिर दूसरा है आप कम्प्यूटर का यूपियस यूज कर सकते हैं फिर तीसरी चीज़े हैं कि अगर आपके पास कोई ऐसा ट्रांसफार्मर है जो 12 वोल्ट का है और चार या पांच एंपेर का करेंट वो देता है तो आप उससे भी बैटरी को चार्ज कर सकते हैं लेकिन चार्जिंग करते समय इससे आपको वहां पे बैठ कर बैटरी पे ध्यान देना रहना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा रिस्की तरीका है पर यह काम करता है और अग का जो चार्जिंग करेंट एंपेर में अगर कहा जा तो काफी कम होता है तो अगर आप लेट एसे बैटरी उसे चार्ज कर रहे हैं तो वह हो सकता है दस या बारा घंटे भी लेले चार्ज होने में कंप्लेट तो लेकिन यह चार्ज करता है और यह काफी सेफ भी है क्योंकि कि मैंने अपनी कार की बैटरी चार्ज की है अपने इंवर्टर से भी चार्ज की है और यूपीएस की बैटरी से भी चार्ज की है और एक तरीका है जो कि अगर आपके पास कोई charging option नहीं है तब आप बैटरी को temporary emergency के लिए आप जैसे पानी गर्म करने वाल रॉड आता है उससे भी चार्ज कर सकते हैं बस आपको बैटरी को एक बाल्टी में डालके उसमें पानी भरके और फिर वो रॉड डालके पानी को गर्म करना रहता है जिससे क बाहर से जो thermal energy होती है वो अंदर की प्लेटों को गरम करके अंदर जो acid है यानि कहा जाए उस acid को electrolyte वो चार्ज हो जाता है उसके वज़े से तो वो बैटरी चार्ज हो जाती है और दुबारा यूज के लिए भी तयार होती है यह emergency में तरीका है क्योंकि यह तरीका मैंने अपन के यूज कैसे कर सकते हैं दुबारा तो सबसे पहले तो आप उसमें अगर वो एकदम से dry हो चुकी है बैटरी अंदर से तो आप acid जो बैटरी में पड़ता है वो आप डाल के उससे चार्ज कर सकते हैं और अगर आपको वो भी नहीं करना है तो आप distil water ले उसमें नमक मिला कर बैटरी में डालने अगर उसका जो पानी वाल होल है अगर वो डिया हुआ है पानी डालने के लिए तो इसमें आप वैसे डाल सकते हैं लेकिन आप यूज कर सकते हैं सिरिंज जो इंजेक्शन डॉक्टर्स यूज करते हैं आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं इसलिए काफी असानी से अंदर जो है वह पानी चला जाता है और जो अंदर bubbles होते हैं वो नहीं बनते हैं और उसमें proper पानी भर जाता है इस इस डाप पलत के तूर पहर विकलए है इस बैटरी के लिए ख अचिंद् Это तो आप उसमें एसे डाल के उसे चार्ज कर सकते हैं अपने UPS से या इन्वर्टर से या ये गरम पानी वाला तरीका जो मैंने अभी बताया आप उसे भी यूज कर सकते हैं जो कि अमर्जनसी में काफी काम देता है तो आपके पास अगर कोई भी बैटरी पड़ी है तो आप इसे लो जो मैंटेनेंस प्री बैटरी आती हैं ड्राय बैटरी अगर कहा जाए तो आप उन्हें भी दुबारा यूज कर सकते हैं इन ही तरीकों से आप उसमें एसे इंजेक्ट कर सकते हैं उपर का हिस्सा खोल के या अगर वो completely dead हो गई है तो आप उसमें नमक यानि salt water मिला के उसे चार्ज कर सकते हैं वो temporary यूज के लिए तैयार हो जाती है पर लंबा सस्टेन नहीं करेगी अगर चाहेंगे कि वो एक दो साल चल जाए तो ऐसा नहीं चलती है पर अगर आप बैटरी वाला acid यूज करते हैं बैटरी में काफी काम देते हैं तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं किन किन चीजों से अपनी बैटरी चार्ज करता हूँ सबसे पहले तो आप देख सकते हैं मेरे पास यह inverter है मैं इससे चार्ज करता हूँ बैटरी यह एक inverter है मेरे पास फिलाल तो अभी इससे चार्ज नहीं कर पारा हूँ क्योंकि यह low battery को भी full charge देखा रहे है तो inverter यह मेरा हो गया खराब तो अब मैं चार्ज कर रहा हूँ अपनी गाड़ियों की बैटरी अपने यूपियस से इससे 78 गंटे बैटरी फुल चार्ज वाती है और मैंने अंदर से एक यह प्लस और यह एक माइनस यह दो तारें निकाल रखी है इसमें से प्रॉपर लाइट नहीं है जैसे आप देख सकने एक तार यह है और एक तार यह है तो मैंने यूपियस से बैटरी चार्ज करता हूं अगर आपके पास भी ऐसी बैटरी है कोई आप उसे दुबारा यूज करना चाते हैं लाइट के तोर पे या किसी और चीज में तो आप इससे ओपन करें अगर यह कंप्लेटली ड्राई है तो डिस्टिल वाटर लें अगर आपके पास बैटरी वाला तिजाब है तो भी अगर आपके पास टॉइलेट में यूज होने वाला एसे ड है तो उसे भी आप बहुत हलका सा नमक के साथ मिला के दुबारा इसमें डालेंगे और इसको थोड़ से एक दू घंटे चार्ज करेंगे तो यह दुबारा यूज के लिए तयार हो जाएगी बैटरी तो यह कुछ तरीके थे जो कि आप डेट बैटरी यूज करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं तो यह कुछ तरीके थे जो कि आप बैटरी को डेट बैटरी को दुबारा यूज में ले सकते हैं आप बैटरी को कैसे चार्ज कर सकते हैं गर पिड तो यह सारे तरीके मैंने बता तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ